गाइज, आज हम बात करने वाले हैं NiftyPrediction for Tomorrow. तो इस दो वीक के अंदर आप वीकली कैंडल देख सकते हैं, पूरा रेड रेड है और डाउन ट्रेंड में है। और आज जो कैंडल बना है ये वीक के अंदर, तो ऊपर का वीक बना के वो नीचे की ओर आ रहा है। लेकिन short टर्म में मार्केट आज बुलिश हुआ था, फिर आफ्टरनून में मार्केट बेरिश हो गया। अभी वीकली चार्ट के अंदर लॉन्ग टर्म में मार्केट बेरिश दिखा रहा है क्योंकि दो रेड कैंडल बड़ा सा बना हुआ है। अभी हम देख रहे हैं डेली चार्ट के अंदर। डेली चार्ट के अंदर हम अगर देखेंगे तो डेली चार्ट के अंदर भी मार्केट अभी ये पूरा दिन, मतलब आगे के जो तीन दिन है, तो एक दिन हरा बना था, फिर रेड बना, फिर हरा बना, फिर अभी रेड बन रहा है। तो इसके आगे हम क्या देखेंगे कि 15 मिनट के चार्ट के अंदर हम देखेंगे कि मार्केट आगे कैसा रहेगा, nifty आगे कैसे मूव करेगा। तो 15 मिनट के चार्ट के अंदर आप देख पा रहे हैं इसने यू पैटर्न बनाया है, मतलब उल्टा यू। तो यू पैटर्न के अंदर आप देखेंगे कि मार्केट पहले जो था वो ऊपर की ओर जा रहा था, फिर बाद में मार्केट नीचे की ओर आया। तो आप जो यहाँ पे एक ब्लैक कलर का लाइन देख, देख रहे हैं, 21,640 का जो उसका जो, अ, मतलब, अ, सपोर्ट था, वो सपोर्ट उसने तोड़ के मार्केट 2 बजे के बाद में 2:20 को मार्केट एकदम से नीचे आ गया। तो मार्केट जो है अभी यहाँ पे ये रेड कलर का जो लाइन दौरा हुआ है, सपोर्ट जो ड्रॉ किया है मैंने 21,514 पे, अगर वो ब्रेक करता है तो 21,472 पे वो आने की प्रोबेबिलिटी है या संभावना है कि 21,472 पे आ जाएगा और वहाँ पे आके वो पोज लेगा और वहाँ से फिर से वो रिवर्स होगा। तो रिवर्स होके फिर मार्केट ऊपर जाने की प्रोबेबिलिटी है। वो क्यों है तो आइए मैं आपको दिखाता हूँ 5 मिनट के चार्ट के अंदर। तो 5 मिनट के चार्ट के अंदर आप देखेंगे तो जैसे मैंने बताया कि ये ब्लैक कलर का जो लाइन ड्रॉ किया है वो सपोर्ट था 21,640 पे, वो सपोर्ट को मार्केट ने तोड़ के वो नीचे आ गया और 21,514 पे आया और उसके नीचे जो सपोर्ट है 21,472 तक आने की संभावना है कल के सेशन के अंदर, क्योंकि कल banknifty का एक्सपायरी भी है, तो एक्सपायरी में क्या हो सकता है हमको पता नहीं है। अभी देखिए 21,472 हमने क्यों ड्रॉ किया है, क्योंकि यहाँ पे इम्पोर्टेंट जो अभी सपोर्ट दिखा रहा है कि वहाँ से मार्केट ने सपोर्ट लेके ऊपर की ओर जा रहा था। तो आप ये चीज़ें कल के सेशन में ध्यान में रखना कि मार्केट 21,514 को ब्रेक करेगा तो इक्कीस हज़ार चार सौ बहत्तर बहत्तर का आने की संभावना है। Thank you. मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।